प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक कॉल रिकॉर्डिंग वायरल हो रही है, जिसे सुनने के बाद आप ये कह सकते हैं कि चुनाव आते ही मोदी की कॉल रिकॉर्डिंग वायरल कैसे हो जाती है। आखिर इन्हें कौन रिकॉर्ड करता है, खुद मोदी या जिससे वो बात कर रहे हैं वो रिकॉर्ड करके जानबूझकर वायरल करवाता है? कहीं ये रिकॉर्डिंग खुद मोदी ही तो रिकॉर्ड करके वायरल नहीं करवाते जिससे टीवी चैनल्स पर चलाई जाए और इनडायरेक्टली उनका प्रचार हो जाए। आपके मन में यह भी सवाल आएगा कि यह सब कुछ हो रहा होता है और देश का चुनाव आयोग क्या अंधा होता है जिसे यह सब कुछ दिखाई नहीं देता? नमस्कार, मैं हूं girraj sharma और आप देख रहे हैं Saral Talk. आखिर हो क्या गया? हो यह गया कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज पश्चिम बंगाल की कृष्णा नगर सीट से जो बीजेपी की प्रत्याशी हैं अमृता रॉय, उनसे फोन पर बात करते हैं और बात करते हुए अपना एक आइडिया शेयर करते हैं। वो कहते हैं कि हम इस दिशा में आगे प्लान कर रहे हैं, अगर हमारी सरकार आई तो इसको लेकर के हम कानूनी प्रावधान भी करेंगे कि पश्चिम बंगाल में ED ने जो पैसा जब्त किया है हजार करोड़ों में, इसे हम गरीबों में बांटेंगे। सबसे पहले आप ये रिकॉर्डिंग सुनिए।
का पैसा रिश्वत में दिया है उन सबको मैं वापस पैसा करना चाहता हूं। तो आप पब्लिक में जरूर बताइए कि मोदी जी से मेरी फोन पर बात हुई है और उन्होंने कहा है कि बंगाल के लोग विश्वास करें कि जो 3000 करोड़ रुपया ED ने अटैच किया हुआ है वो 3000 करोड़ रुपया गरीबों का पैसा है बंगाल के, और वो उनको वापस देने के लिए कोई न कोई रास्ता मैं खोजूंगा। ये जरूर बताइए आप लोगों को।
हम बोलेंगे।
आपने रिकॉर्डिंग सुन ली। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पैसा बांटेंगे, क्या ये वास्तव में हकीकत में ऐसा है? वो भी तब जब इलेक्टोरल बॉन्ड के नाम पर जो व्यक्ति, जो देश का प्रधानमंत्री है, वो खुद चोरी और वसूली में लिप्त हो, क्या वो गरीबों को बांट सकता है? एक तो आपके मन में ये सवाल आएगा। दूसरा ये सवाल आएगा कि ऐसी ही ये बात उन्होंने पहले भी 2014 में जब चुनाव हुए थे तब कहा था कि सबके खातों में 15 लाख आएंगे। आपको यह रिकॉर्डिंग भी सुनवा देते हैं, जरा देख लीजिए।
कि दुनिया के देशों में जहां भी काला धन पड़ा है, हम सरकार में आते ही एक टास्क फोर्स बनाएंगे। ये जो पैसे वापस आएंगे उसमें से पांच पैसे दस परसेंट अमाउंट जो लोग ईमानदारी से देश को टैक्स देते हैं और विशेष करके जो सैलरी वाले लोग हैं, उनका बेचारे को कोई चारा नहीं है, उनका तो इनकम टैक्स यूं ही कट जाता है, उनको, उनको गिफ्ट के रूप में उसमें से पांच परसेंट दस परसेंट मैं वापस दूंगा।
आपने यह रिकॉर्डिंग भी देख ली।
अब आप खुद सोचिए, क्या देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वो 15 लाख अब तक खातों में डलवाए क्या? वो काला धन वापस लेके आ पाए क्या? तो इससे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीयत पर सवाल उठता है कि उनकी नीयत साफ नहीं है, उनके मन में, उनकी नीयत में खोट है। अगर खोट नहीं होता तो आज 10 साल हो गए, 15 लाख नहीं तो कम से कम एक एक लाख रुपया तो वो दे ही सकते थे, नहीं दिया। इसका मतलब कहीं ये तो नहीं कि पश्चिम बंगाल में चुनाव जीतने के लिए ये कहीं गरीबों को फांसने की प्लानिंग है और ये जो रिकॉर्डिंग चल रही है ये खुद मोदी ने ही रिकॉर्ड करवाई हो, अपनी टीम को बोला हो कि इसको शेयर करवाइए और ये रिकॉर्डिंग सारे ही टीवी चैनल्स पर चल रही है। तो ये कहीं इनडायरेक्टली प्रचार तो नहीं हो रहा? देखिए ना, ED का आइडिया शेयर कर रहे हैं, इनडायरेक्टली पैसा बंटवाने की बात कर रहे हैं कि मैं ED जो जब्त करेगी उसको गरीबों में बंटवाऊंगा, गरीबों के काम आएगा वो, तो एक प्रचार भी हो गया। इतना सब कुछ हो रहा है। और देखिए, हमारा इतना बड़ा देश, उसमें एक चुनाव आयोग, उसमें एक भाई साहब थे राजीव कुमार, मुख्य चुनाव आयोग, जिस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे। अब जरा खुद देखिए कि मोदी जी पर वो क्या एक्शन लेते हैं। क्या वो मोदी जी का नामांकन रद्द करेंगे? क्या वो साफ तौर पर कहेंगे कि अब आपको चुनाव नहीं लड़ने दिया जा सकता है? टीएमसी के नेता हैं साकेत गोखले, उन्होंने बाकायदा ट्वीट करके जो है लिखा है कि ANI इसको शेयर कर रहा है, आखिर चुनाव आयोग कर क्या रहा है? आप सोचिए ना, इस देश में चुनाव आयोग नाम की संस्था क्या बिकी हुई है? क्या किसी के अंडर में काम कर रही है? यह सवाल इसलिए खड़े होते हैं कि खुलेआम आचार संहिता लगी, उसकी धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। और ये पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी जो है मोदी जी की शिकायत हो चुकी है चुनाव आयोग में, जब उन्होंने वायुसेना का जो हेलीकॉप्टर है उसका इस्तेमाल किया और भी कई जो है जो है नियमों का उल्लंघन उन्होंने आचार संहिता के रहते किया हुआ है। और ऐसा नहीं कि पहली बार कर रहे हैं, पहले भी चुनाव हुए तब भी हुए हैं, लेकिन कोई किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं हुई। आपको बता दें कि ये जो सीट है इस पर टीएमसी की mahua moitra खड़ी हुई है, उनके खिलाफ राजशाही परिवार की जो अमृता राय हैं वो कृष्णा नगर सीट से खड़ी हुई हैं। आप क्या सोचते हैं इस पूरे मामले पर? क्या एक कॉल रिकॉर्डिंग खुद मोदी ने वायरल करवाई है? क्या यहां से mahua moitra जीत पाएंगी या फिर अमृता राय जीतेंगी? और क्या भारत का चुनाव आयोग मोदी पर एक्शन लेगा? लगता है आपको? जो भी लगता हो कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए। इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ Saral Talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को आप जरूर फॉलो कीजिए। अंत में सभी से एक अपील है कि Saral Talk को ज्वाइन व थैंक्स बटन से सपोर्ट कीजिए, जिससे हम और बेहतर कार्य कर सकें। नमस्कार।